So hello traders, welcome to CPR trading YouTube channel. हम लोग कल का एनालिसिस करने वाले हैं कि bank nifty में हम लोग कल कैसे ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। और साथ में मैं पूरे वीक का एनालिसिस करने वाला हूँ, ठीक है। ये पूरे वीक में मार्केट कैसे मूव कर सकता है, तो इसलिए मैं वीकली टाइम फ्रेम से स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। मैं कैसे कैसे बताऊँगा आपको पहले मैं बता देता हूँ। सबसे पहले वीकली टाइम फ्रेम का बताऊँगा, फिर डेली टाइम फ्रेम का बताऊँगा, फिर आवरली टाइम फ्रेम का बताऊँगा, ठीक है। उसके बाद फिफ्टीन मिनट, उसके बाद फाइव मिनट, ठीक है। इसलिए आपको पूरा टाइम फ्रेम का नॉलेज हो जाएगा, इसलिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। देखिए, सबसे पहले अगर मैं वीकली टाइम फ्रेम का बात करता हूँ तो यहाँ आपको शूटिंग स्टार दिख रहा होगा, ठीक है। शूटिंग स्टार आपको नहीं भी पता फिर भी आप देखो अगर, तो यहाँ से मार्केट, ठीक है, जो ऑल टाइम हाई था मार्केट, वहीं से मार्केट रिजेक्शन लेता है, ठीक है। यहाँ पे शूटिंग स्टार बनाता है और शूटिंग स्टार के नीचे मार्केट इस वीक क्लोज करता है, ठीक है, मतलब मार्केट बियरिश है। अब आप देखो कि यहाँ से मार्केट वन वे ऊपर गया था, ठीक है, यहाँ से मार्केट वन वे ऊपर गया था, तो थोड़ा मार्केट में करेक्शन ज़रूरी है, तो थोड़ा नीचे आकर फिर से ऊपर जा सकता है। तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, फिबोनाची यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो फिबोनाची के लिए अगर मैं यहाँ का लो पे मार्क करूँ और इसके हाई पे मार्क कर दूँ, ठीक है, इसके हाई पे मैं मार्क करता हूँ तो मेरे सामने कुछ लेवल्स आएंगे, ठीक है, thirty eight percent, fifty two percent और सिक्सटी वन पॉइंट एट परसेंट, ठीक है। आप देखो कि मार्केट ऊपर जाता है, यहाँ सपोर्ट लेता है, फिर से ऊपर जाता है और फिर से मार्केट यहाँ पे आ सकता है, ठीक है। तो ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसे मैं क्या करूँगा, इसे मैं मार्क कर लूँगा, ठीक है। ये कितना है, thirty eight thousand two sixty eight. तो इसे मैं क्या करता हूँ, ये लेवल थोड़ा और नीचे होगा क्योंकि ये यहाँ से आया है, ऊपर गया है, ठीक है। तो thirty eight thousand two hundred के पास ये लेवल कहीं कहीं आएगा, ठीक है। इसको मैं टू हंड्रेड के पास कर देता हूँ। अब देखिए ये लेवल हमारे पास मार्क हो चुका है और इसके टेक्स्ट में कर देता हूँ फिब थर्टी एट और ये क्या है, वीकली, ठीक है, वीकली फिब थर्टी एट है और इसे मैं लेवल कर देता हूँ थर्टी एट थाउजेंड टू हंड्रेड, ठीक है। अब मैं फिबोनाची को हटा देता हूँ, तो आपको वीकली टाइम फ्रेम का पता चल गया कि मार्केट कैसे बिहेव कर रहा है। उसके बाद अपन क्या करते हैं, डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। अब जब मैं डेली टाइम फ्रेम पे आता हूँ, अब यहाँ पे हमें क्या दिखता है कि इधर मार्केट एक एम पैटर्न बनाता है, एम पैटर्न का इधर ब्रेक करता है, ठीक है। तो इसके लिए अपन क्या करेंगे, CPR में जाकर मंथली CPR लगा लेंगे। मंथली CPR लगाने से आपको क्या फ़ायदा हुआ कि आपके सामने लेवल आ चुका है कि मार्केट नीचे आएगा तो सबसे पहले सपोर्ट कहाँ ले सकता है, ठीक है। तो सबसे पहला सपोर्ट आपको दिख रहा थ्री नाइन वन नाइन टू पे, ठीक है। ये bank nifty का सबसे पहला सपोर्ट होगा डेली टाइम फ्रेम पे, ठीक है, जिसमें मंथ मैंने मंथली CPR लगाया हुआ है, तो इसे भी हम लोग मार्क कर लेंगे थ्री नाइन वन नाइन टू, ठीक है, इसे भी हम लोग मार्क कर लिया। अब देखिए हमारे पास क्या क्या लेवल आ चुके हैं। फिबोनाची का लेवल आ चुका है और ये लेवल आ चुका है। इससे हम लोग लिख देंगे मंथली टॉप CPR, ठीक है, मंथली टीसी हो गया ये। अब जब ये ब्रेक होगा तो हमारे लिए और नीचे सपोर्ट आएगा, ठीक है। तो ये अभी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि पहले मार्केट यहाँ तक आएगा। अब मैं रेसिस्टेंस का बात करूँ तो सबसे पहला रेसिस्टेंस मार्केट में फिर क्या आपको दिखेगा, जो लेवल है 40447, ठीक है, जो कि मंथली CPR का आर वन है। तो 40447 पे हम लोग क्या करते हैं, फिर से यहाँ पे लेवल मार्क कर लेते हैं और इसे हम लोग नाम दे देते हैं मंथली आर वन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, वन आवर के टाइम फ्रेम पे चलना है। वन आवर के टाइम फ्रेम पे आने के बाद हमें यहाँ पर वीकली CPR लगाना है, ठीक है। वीकली CPR लगाने के बाद आपको क्या दिख रहा कि मार्केट अगर फ्लैट ओपन होता है तो सबसे पहला रेसिस्टेंस कहाँ मार्केट के पास आएगा, मार्केट का सबसे पहला रेसिस्टेंस इधर आएगा, ठीक है। ये लेवल, ये क्या है, वीकली बिलो CPR, ठीक है। उसके बाद कहाँ मार्केट आएगा, प्रीवियस लो, तो ये तो आपका कल CPR पे भी प्रीवियस डे लो चार्ट पे रहेगा, ठीक है, इतना क्लियर है। अब नीचे का लेवल अगर मैं मार्क करूं तो जब तक वीकली CPR मंथली CPR का टॉप ब्रेक नहीं होगा तब तक एस वन तक मार्केट नहीं आएगा, ठीक है, इतना क्लियर है। अब अपन अगर ऊपर का लेवल देखते हैं तो देखिए यहाँ पे है टॉप CPR, तो अगर मार्केट यहाँ से अगर ऊपर मूव करना चाहिए तो जब तक इसके ऊपर नहीं आएगा तब तक मार्केट में एक ट्रेंडिंग मूव नहीं आएगा, ठीक है। मतलब कि 41064 के ऊपर ही मार्केट में एक ट्रेंड दिख सकता है आप लोग को। अब मुझे क्या करना है कि मैं क्या करता हूँ सबसे पहले कि यहाँ जाकर, सॉरी ये जो मैं आपको बताया फोर वन वाला लेवल, ये पिछले वीक का था, ये वीक का लेवल इधर हमारे पास है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे चलना है और यहाँ हमें tomorrow CPR लगाना है। tomorrow CPR लगाते ही हमारे सामने कुछ लेवल्स आ जाएंगे, ठीक है। और ये लेवल क्या क्या है आप देखो, ये अपना CPR है कल के लिए, ठीक है। ये आर वन ऊपर प्रीवियस डे हाई और मंथली आर वन, ठीक है, नीचे मंथली टॉप CPR और एस वन और यहाँ पे प्रीवियस डे लो, सारा लेवल अपने पास है। अब बात करते हैं फ्लैट ओपन होने का। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो क्या होता है, आप देखो मार्केट एक लोअर हाई बनाते बनाते नीचे आ रहा, ठीक है।
अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है इसी जोन में, ऊपर ब्रेक करता है, CPR के पास आपको पुट बाई करना है, ठीक है, CPR के पास नेगेटिव कैंडल मिलते हैं आपको पुट बाई करना है, और प्रीवियस डे लो ब्रेक होगा, फिर आपको यहाँ तक 39196 तक लेवल आपको आराम से मार्केट दिखा सकता है, मंथली टॉप CPR तक। अगर मार्केट CPR को ब्रेक कर देता है और वीकली CPR के अंदर आ जाता है तो यहाँ पर फिर मार्केट आपको साइडवे दिख सकता है इतने दूर में, ठीक है। यहाँ पे आपको करना है तो आप स्कैल्पिंग कॉल की तरफ कर सकते हो। अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप अप ओपन होता है, ठीक है, और मंथली R1 के ऊपर आ जाता है तो क्या होगा, वीकली CPR के ऊपर मंथली R1 के ऊपर आ जाएगा, तो यहाँ से आपको बुलिश मूव दिखेगा। बाकी अभी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि मार्केट नेगेटिव ही रह सकता है, ठीक है। चलिए बाकी हम लोग live market में मिलते हैं। Thank you.